सारे बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि 3EME की वैकेंसी कैसे है, इस बार कितनी आएगी वैकेंसी और कैसे कब एग्जाम होगा, उसी के बारे में आज ये वीडियो 3EME centre की है। तो जुड़े रहे चैनल के साथ। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें और विद प्रूफ आपको पूरी वैकेंसी की जानकारी, क्योंकि बहुत सारी आप वीडियो देख रहे होंगे ऐसे बोल रहे हैं कोई 140, 150, लेकिन आपको पूरी जानकारी और बिल्कुल ऐसी वीडियो आपने कभी नहीं देखी होगी जैसे हम अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो जुड़े रहे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो बिना देरी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आ गए हम स्क्रीन पे और एक एक करके पहले 2018 का जो पहले भर्ती हुई थी उसका रिजल्ट आपको बताने जा रहा हूँ, कितने बच्चों ने ये एग्जाम अटेंड किया था। यहाँ पे 2018 को भर्ती हुई थी, जो ये एग्जाम हुआ था, एक एक सेकंड, ये एग्जाम हुआ था 29/7/18, यानी कि ये 2007वें महीने में 2018 में एग्जाम हुआ था। ये ट्रेड है, मैं आपको वैकेंसी जो बताने जा रहा हूँ वो टेक्निकल और जीडी दोनों की वैकेंसी बताऊंगा। यहाँ पे जीडी प्लस टेक्निकल, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल एग्जाम दिया था, जो जीडी वाले बच्चे थे टोटल 460 ने एग्जाम दिया था, 460 ने एग्जाम दिया था। और बता दूं कि टेक्निकल में जो एग्जाम दिया था वो दिया था 92 ने, ठीक है। तो इसकी वैकेंसी थी जो आपको बता दूं, यहाँ पे जो पहले ये एग्जाम हुआ था जिसकी जीडी की वैकेंसी 56 थी, ठीक है, 56 वैकेंसी थी ओनली जीडी की, और टेक्निकल की थी 6 वैकेंसी, ठीक है। बहुत ही खराब रिजल्ट मान सकते हैं क्योंकि 450 ने एग्जाम दिया और टोटल वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिले यहाँ 56, ठीक है। अगला जो हमारे पास जो रिजल्ट आया था वो अगर आपको बता, अगला 2018 में एक और एग्जाम हुआ था, ठीक है। यहाँ पे 2018 का ये जो एग्जाम हुआ था ये जनवरी के महीने में हुआ था, ठीक है, 28 जनवरी करके कुछ 2018 में हुआ था, ठीक है, 28 जनवरी 2018 में, ठीक है। इसमें यहाँ पे टोटल जो बच्चों ने एग्जाम अटेंड किया था वो 350 थे जीडी के, ठीक है, 350 जीडी, और जो टेक्निकल के थे वो 97 बच्चों ने एग्जाम अटेंड किया था। यहाँ पे बता दूं टोटल जीडी की जो 350 से जो वैकेंसी निकल कर सामने आई थी हमारे पास वो आई थी ओनली 39 बच्चे यहाँ पे सिलेक्ट हुए थे 3EME centre में, इतनी कम वैकेंसी। और बता दूं टेक्निकल में तो और कम, कितने, दो, ठीक है, दो वैकेंसी थी टेक्निकल में 2018 में, दो बार ये भर्ती हुई थी, 18 में दो बार भर्ती हुई थी, एक में 56 थे और एक में 39 थे, ठीक है। यहाँ पे हो गया। और इसके बाद ये जो पिछली भर्ती हुई थी 2019 में, क्योंकि 19 के बाद यहाँ पे कोई भर्ती नहीं हुई, तो 2019 वाली आपको वैकेंसी बताता हूँ इस बार, ठीक है। यहाँ पे बता दूं कि 2019 में जो एग्जाम हुआ था, जो हुआ था सातवें महीने में, ठीक है, सातवें महीने में हुआ था 28 को, और इसमें जो अटेंड करने वाले बच्चे जीडी का जो 440 थे, ठीक है, 440 जीडी के, और टेक्निकल में बढ़ोतरी हुई थी, यहाँ पे 300 बच्चे टेक्निकल में थे, ठीक है। तो इसमें जो 450 से यहाँ पे थोड़ा वैकेंसी का थोड़ा अपडेट हुई और यहाँ पे टोटल आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी 95।
एक बात और यहाँ पे आपको लास्ट में बताऊंगा कि ये रिजल्ट अभी भी हमारे पास है और हम आपको दिखा देंगे और टेलीग्राम पे सेंड कर देंगे, वहां से डाउनलोड कर सकते हो, पूरे रिजल्ट दे सकते हो दो अठारह के उन्नीस के पूरे प्रूफ के साथ आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। टेक्निकल में यहाँ पे बता दूं आपको टेक्निकल की, क्योंकि बहुत मेहनत करने के बाद हमने ये वीडियो बनाई है, बहुत डाटा लेने के बाद। तो टेक्निकल में भी यहाँ पे बढ़ोतरी हुई थी, 42 बच्चे यहाँ पे सिलेक्ट हुए थे, ठीक है। यहाँ पे बता दूं कि ट्रेड्समैन के भी थोड़ा ठीक ठाक थे, टोटल 9 बच्चे इसमें सिलेक्ट हुए थे, ठीक है। ये तो हो गया। अभी बात करेंगे 2021 वाली में वैकेंसी कितनी है, जिसके लिए ये आपने पुराने रिजल्ट देख लिए, पहले फिफ्टी थर्टी नाइन वैकेंसी थी, फिर 56 थी, फिर 95 थी। तो इस बार जो भर्ती के जैसे हुई है, जितने बच्चों ने एग्जाम देना, तो इसके आसार है टोटल यहाँ पे आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी 135, ठीक है। सॉरी यहाँ पे एक बार सही से लिख देता हूँ आपको। यहाँ पे वैकेंसी जो मिलेगी आपको देखने को मिलेगी वो मिलेगी 135, ठीक है, 135। और टेक्निकल में आपको मिलेगी 50 प्लस। तो यहाँ पे 135 प्लस हो सकते हैं, माइनस नहीं हो सकते, ये बात पक्की है। यहाँ पे बता दूं कि 135 प्लस जा सकते हैं, लेकिन माइनस होने के आसार नहीं है, क्योंकि ट्रेनिंग सेंटर पूरे खाली है और हो सकता है 3eme centre, चलो उसके बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पे भी प्लस है, ठीक है। और यहाँ पे बता दूं ट्रेड्समैन की जो वैकेंसी है वो टोटल है 27, इसके ना प्लस होने के आसार है ना माइनस होने के आसार है। तो यहाँ पे बता दूं कि जैसे जैसे बढ़ रहे हैं 2018, 18, 19 और वैकेंसी बढ़ती आ रही है। तो यहाँ पे बता दूं कि 135 टोटल वैकेंसी EME centre की है, 3eme centre की। तो बता दूं कि इसके जो इसके बाद एक और बात बताना चाहता हूं कि 1 EME जो सेंटर है सिकंदराबाद में, उसकी हमेशा ही वैकेंसी ज़्यादा रही है, चाहे टेक्निकल हो, चाहे जीडी हो, चाहे ट्रेड्समैन, उसकी हमेशा ही वैकेंसी ज़्यादा रही है। तो दोस्तों बहुत मेहनत के साथ ये वीडियो बनाई है और भी वीडियोस हम लेके आने वाले एग्जाम के ऊपर और साथ में ये वैकेंसी के ऊपर सभी सेंटरों की हम बात करेंगे, ए टू जेड करेंगे, हर दिन एक वीडियो आएगी हमारी इसी के ऊपर। तो बहुत मेहनत लगी हुई है, कृपया एक लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और एग्जाम की तैयारी कीजिए। सभी लड़कों को बेस्ट ऑफ लक और पूरे ये रिजल्ट आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। मिल।